आगे बढ़ेंगे आगली खबर कानपूर से हैं कानपूर में एक बीजेपी नेता को धमकी भरा पत्र मिला है जिनमें मंत्री साध्वी निरंजन जोती का नाम भी शामिल है धमकी भरा पत्र मिलने से भास्पा नेदा का परिवार इस समय दहशक में है आपको बता दे पुलिस को मामले की जानकारी दे दी गई है घाटमपूर पुलिस में ये मामला दर्च कर लिया गया है आपको बता दे इस वक्त ये बड़ी खबर आ रही है जा कानपूर में बीजेपी निता को धमकी भरा पत्र मिला है और उसमें साध्वी निरंजन जोती का भी नाम एड़ किया गया है इन लोगों को जान से मारने की धमकी मिली है जैसे ही ये चुठी